दोस्तों आज मैं आपके लिए समुंदर के पाँचे सबसी खतनाग जानवर लेकर आया हूँ जिनको पानी के नीचे खो जा गया इन्हें देखकर आपका दिमाग हिल जाएगा इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दा पेसिफिक ब्लेक ड्रेगन समुंदर में 3000 फिट से भी जादा गैराई में पाया जाने वाला ये क्रियेचर काफी कम पानी की सतह पर आता है अगर हम बात करें इसकी साइज की तो इसमें फिमेल ब्लेक ड्रेगन की साइज मेल ब्लेक ड्रेगन से जादा होती है बताया जाता है कि यह अपने सिकार को धोके से पकड़ती है और जिनके नुकिले नाखुन से इनके सिकार का बच पाना काफी मुश्किल बन जाता है दव एंपायर स्कोर्ड बताया जाता है कि इस क्रियेचर की आखे दुनिया में मुझूद किसी भी जीव की आखों से ज्यादा बड़ी होती है कही लोग इससे इसलिए डरते क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि वेंपायर स्कोर्ड इंसानों का खून पीती है लेकिन असल में ये गलत है क्योंकि वेंपायर स्कोर्ड का ये नाम केवल उसकी लाल आखों के कारण पड़ा है इस क्रियेचर के बारे में बताया जाता है कि वैसे तो ये दिखने में काफी छोटा होता है लेकिन आप इसके छोटे हकार को देख कर इसको कमजोर समझने की गलती ना करें क्योंकि ये क्रियेचर अपने सरीर से 10 गुना ज्यादा वजन का खाना भी खा सकता है और उसको कई दिनों तक अपने पेट में रख कर पचा भी सकता है बिग रेड जेली फिस लाल रंकी ये जेली फिस तीन फिट तक लंबी होती है जो कि नोर्थ अमेरिका की समुंदर में पाई जाती है जिसके साथ आर्म सो होते है जिससे ही अपने सिकार को खाती है इस फिस को ड्राइवास के एक टीम ने तब अपने केमरे में रिकोर्ड कर लिया जब वो पानी की गहराई में थी तब ही अचानक उसके सामने नो फिर टूची ये फिस आ गई जो चाती तो उन सबी ड्राइवास को एक बार में खा जाती लेकिन जाइगेंटिक सान फिस इंसानों को नहीं खाती इसलिए वो फिस उनके करीब से होकर गुजार गई दोस्तों क्या मुझे इस वीडियो के लिए आपका सिर्फ एक लाइक मिलेगा जिसे देने में आपको सिर्फ एक सेकिंड लगेगा और वीडियो के निचे एक लाल बटन है उस पर क्लिक किजिए उस सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूलना